क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess में आपका स्वागत करता हूं। देखिए, UPSC ने आज NOTIFICATION निकाल दिया है 2022 का civilservices एग्जामिनेशन और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए। ठीक, आप लोग को कहाँ जाना है, आप लोग यहाँ पर जाएंगे एग्जामिनेशंस के अंदर, देखिए यहाँ पर, ठीक, तो इसमें नीचे जाकर आप लोग को फोर्थ कमिंग एग्जामिनेशन जो लिखा हुआ है ये देखिए, इसमें इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज लिखा हुआ है, इसके जस्ट ऊपर इसमें आपको देखिए यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, थोड़ा सा टेक्निकल है, व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ जाएंगे, फिर आपको एक्टिव एग्जामिनेशन में क्लिक करना है, and then you will get the notification for Indian forest services preliminary examination. ये civilservices प्रिलिमिनरी, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के थ्रू ही होता है। ठीक, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको ये PDF मिल जाएगी NOTIFICATION की। ठीक, तो हम, आप हमारे चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, ये आपका अपना चैनल है CollectiveStudyForSuccess, इस पर ये दोनों ही PDF, ठीक है ना, NOTIFICATION की civilservices प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन 2022 और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज की, अ, जो है 2022 की NOTIFICATION यहाँ PDF दे दी गई है। ठीक, देखिए UPSC civilservices प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन या फिर civilservices एग्जामिनेशन 2022 के लिए 861 वैकेंसीज आई हैं। लास्ट डेट जो है 22 फरवरी की, उससे पहले ही भर लीजिएगा। और जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज है उसके लिए 151 वैकेंसीज हैं, अप्रॉक्सीमेटली लिखा हुआ है। ठीक, तो चलिए इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर ये NOTIFICATION पूरा जरूर पढ़ लीजिएगा, ढंग से पूरा पढ़ लीजिएगा, बहुत ज़रूरी है। इसमें एक एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। ठीक, मेनली, अ, जो है इसमें कैंडिडेट की एलिजिबिलिटी क्या है एग्जामिनेशन के लिए, हाउ टू अप्लाई, चलो ये तो लास्ट डेट कौन सी है, 22 फरवरी है। पेनल्टी रॉन्ग आंसर्स की भाई साहब 1/3 रहेगी, ठीक है, और निगेटिव मार्किंग रहेगी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशंस में। और आपका फैसिलिटेशन काउंटर गाइडेंस कुछ भी आपको चाहिए तो आप यहाँ कर सकते हो। मोबाइल फैन, अ, बैन है भाई साहब, नहीं ले आ सकते हैं। ये सारी सेवाएं आपको ज्वाइन करने की मिल सकती है इस एग्ज़ाम के थ्रू। prelims निकालिए, मेंस निकालिए, इंटरव्यू निकालिए उसके बाद, ठीक। और इंक्लूड इसमें चौंतीस, आठ सौ इकसठ देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, 861 वैकेंसीज है, 34 वैकेंसी इसमें persons with benchmark disability category भी है। ठीक, 7, अ, जो है लो, अ, ब्लाइंड, लो विजन ब्लाइंडनेस के लिए है, देख लीजिएगा इसको पूरा। इसके बाद आपका आता है लिस्ट ऑफ सर्विसेज आइडेंटिफाइड, कौन कौन सी जो बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए आइडेंटिफाइड है वो सब यहाँ पे दे रखा है। ठीक, then after we will come to centres. भाई साहब प्रिलिमिनरी के लिए सेंटर काफ़ी ज़्यादा दे रखे हैं, अपने नज़दीकी सेंटर पे करिए। और civilservices मेंस एग्जामिनेशन के लिए ये कुछ जो है सेंटर आपके रहते हैं। ठीक, all over India, first apply first allotment basis पर है, ये ध्यान रखिएगा। तो पहले अप्लाई कर दो तो आपको सेंटर मिल जाएगा आपकी अपनी पसंद का, अदरवाइज शिफ्ट किया जा सकता है इधर उधर। और देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा भी हुआ है, the commission reserves the right to change the centres at its discretion if the situation demand. तो ध्यान रखिएगा, प्लान जो है एग्जामिनेशन का यही है। civilservices एग्जामिनेशन दो सक्सेसिव स्टेज में होता है, civil, uh, civilservices preliminary, objective type, फिर मेंस होता है, फिर इंटरव्यू होता है। ठीक, वो सारी चीज़ें आपको पता ही है। एलिजिबिलिटी यहाँ पे देख लीजिएगा अपनी। एज लिमिट भाई साहब 1 अगस्त 2022 को 21 साल से अबव और 32 साल से कम होंगे तो जनरल कैटेगरी आप दे पाएंगे। और इस अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन भी है शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए 5 ईयर्स, ठीक है। 3 ईयर्स जो है आपका अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए है। Maximum of 3 years in case of defence services के लिए है और maximum of 5 years in case of ex serviceman including commissioned officer, emergency commissioned officer, इन सब के लिए है। इसको एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। और इसके बाद इसमें और नोट वोट दे रखे हैं, ध्यान से पढ़ लीजिएगा अपनी कैटेगरी के अनुसार। डेट ऑफ बर्थ जो एक्सेप्ट की जाएगी वो मैट्रिकुलेशन या फिर सेकेंडरी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट के अनुसार की जाएगी। नोट्स हैं, all communication this record should contain the following particular name and year of the examination है, मिनिमम education क्वालिफिकेशन क्या है भाई, स्नातक चाहिए, साफ सीधी बात है किसी भी उसमें। और कितने अटेम्प्ट दे सकते हैं ये सारी चीज़ें बताइए। 6 अटेम्प्ट है अगर आप सामान्य कैटेगरी से आते हैं, बाकी अलग-अलग अपनी कैटेगरी के हिसाब से देख सकते हैं आप। और जो है इसमें restriction on applying for the examination, कौन लोग नहीं दे सकते हैं उसके लिए बताया गया। मेडिकल फिजिकल स्टैंडर्ड्स क्या होने चाहिए, क्या फीस लगेगी, 100 रुपये लगेगी सामान्य कैटेगरी वालों को। बाकी जो है female, S C, S T, person with disability, इन सबको माफ़ है फीस। और इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे, अप्लाई कैसे करना है, इनकी वेबसाइट है U P S C online dot N I C dot in. इसके अलावा आप आगे बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर एक कैंडिडेट जो कि गिल्टी पाया गया है तो उसको नहीं देने दिया जाएगा इस, इस कैटेगरी में, प्लीज़ कृपया करके ना आए। लास्ट डेट भाई साहब इंपॉर्टेंट है, 22 फरवरी को 6 बजे तक, ठीक। तो ये आखिरी खिलाड़ी स्लॉग ओवर्स के मत बनिएगा, पहले ही भर लीजिएगा, जरूरी है। करस्पॉन्डेंस कमीशन के साथ आप कर सकते हैं, ये कुछ नंबर दे रखे हैं स्क्रीन पर, इन पे आप कॉल करिए इनकेस आपको कोई दिक्कत होती है, ठीक। और इसके बाद important all communication to the commission invariably contain the following particular. जब आप भेजोगे, मान लो आपको कोई चीज़ जो है कुछ पूछनी है, बतानी है, जो भी है, तो ये सारी चीज़ें आपको उसको लिखनी पड़ेगी आयोग के लिए, ठीक। रिजर्वेशन के बारे में बताया गया है, जो डिसेबल्ड है उनके लिए।
और अवेलिंग एलिजिबिलिटी, कौन कौन एलिजिबल है भाई साहब रिजर्वेशन लेने के लिए, ये सारी चीज़ें यहाँ बताई गई है। नाइन्थ में चेंज ऑफ कैटेगरी करानी है तो वो भी देख लीजिएगा, विड्रॉल ऑफ एप्लीकेशन, ठीक। अब ये तो NOTIFICATION हो गया। अब प्लान ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे दिया होता है, ध्यान से पढ़ लेना इसको पूरा पूरा। जो पहले prelims है, फिर आपका मेंस है, फिर आपका जो है इंटरव्यू होता है। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पहले दो पेपर होते हैं, दो दो सौ मार्क्स के होते हैं। पहला पेपर एमसीक्यू टाइप है जिसमें कि दो घंटे का होगा और उसमें कट ऑफ इसी की बेसिस पे डिक्लेयर की जाती है, लेकिन सेकंड पेपर में आपको क्वालिफाइंग मार्क्स थर्टी थ्री परसेंट किया जाता है। सी सैट बोलते हैं इसको सेकंड वाले पेपर को, और ये बहुत ही खतरनाक होता जा रहा है तो उसको लाइटली मत लेना। दोनों ही पेपर हिंदी इंग्लिश में होते हैं, खैर इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंग्लिश prelims और मेंस का पूरा ही आप लोग को पता है, ठीक। तो ये सारे सिलेबस इसमें से जरूर पढ़ लेना यार, ठीक है ना। सिलेबस को मिस मत करना, फिर से बता दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है। और सिलेबस जो है आप लोग prelims का भी पढ़ो, यहीं से इसी NOTIFICATION से ही पढ़ना, ठीक। prelims का पढ़ो, मेंस का पढ़ो। मेंस में तो ज़्यादा थोड़ा स्पेसिफिक दे रखा तो इस, मेंस के हिसाब से कर लेना। दोनों में डिफरेंस सिर्फ इतना है prelims और मेंस में कि एथिक्स नहीं है prelims में और वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं है। अदरवाइज वो पूरा ओवरलैपिंग है। तो मेंस की तैयारी कर रहे हो तो prelims की भी तैयारी हो रही है। हाँ, लेकिन ये जरूरी है जानना कि prelims में पर्सपेक्टिव थोड़ा चेंज हो जाता है एग्जाम का, तो लेकिन उसके हिसाब से prelims के हिसाब से चेंज करके पढ़ने के लिए आपके लिए एक दो महीने बहुत ज़्यादा ज़्यादा जरूरी है। अदरवाइज आप अगर अभी से भी चालू करते हैं तो बहुत आसानी से मेंस के जो है सिलेबस के हिसाब से पढ़िए और करंट अफेयर और सब्जेक्ट को जोड़ते हुए, जनरल स्टडीज़ के सिलेबस को जोड़ते हुए पढ़ाई करिए। ज़्यादा जानकारी के लिए अगर आप लोगों को कोई क्वेरी है तो nine six five zero three four seven two seven two पे आप लोग call, S M S, WhatsApp, Telegram कर सकते हैं। हमारे Paid group जल्दी ही चालू होंगे UPSC prelims के लिए, आप लोग स्टे ट्यून रहिए। टेलीग्राम चैनल हमारा डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, सारे NOTIFICATION आपको वहीं पे मिलेंगे। तो चलिए फिर से मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।